जाग जी में तीत पुर्दा थी चुकी शाह पलदर छोबला जुम्रे नरो देहरत जी चुकी आमदो रफ्त बढ़ने की वज़ा से ये एक काम्याब बंदर साबित हुआ यहां की कच्छी और भाटिया कोम के ब्योपारी मसकत और दूसरे मुमालिक से ब्योपार करते थे बिसमिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम हम जब तारीक की किताबों का मुताला कर रहे होते हैं तो जहन के आस्मान पर अंदर की केफियतों की अजीब औ गरीब शबी बनती जाती है कहीं पर बादशा का दरबार लगा हुआ है और फेसले सुनाए जा रहे हैं कहीं पर शहरों के बाजारों में लोगों की चहल पहल है कहीं महलाती साजशें अपने अरूज पर नजर आती हैं तो कहीं मेदाने जंग जंग जुओं के खून से सुर्ख होते जाते हैं कहीं रास्तों पर बेवपारियों के काफलें हैं जो उटों की कतारों पर सामान लादे एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं फिर वो बंदरगाहें भी हैं जो ना फक्त दूसरे मुलकों से आए हुए सामान की खरीदो फरोक्त करती हैं बलके इल्म उ फजल के भी ये दर्वादें हैं जहां से बड़े बड़े आलिम फाजिल महकिक और तखलीक कार नई जमीन पर कदम रखते हैं और अपनी अपनी तखलीकात और तहकीक को नई जेहते देते हैं फिर हमें वो सल्तनते भी दिखाई दी जाती हैं जिनके नसीबों में सुख की सांसे लेने के लिए बहुत ही कलील अर्सा तहरीर किया गया मगर दुख और वीरानियों के लिए सारी उमर रकीम कर दी गई ठटा से आप अगर सिजावल के शहर आएं और फिर शहर से जनूब की तरफ निकलता हुआ सीधा रास्ता ले लें जो आपको सिंद के एक छोटे से मगर मसरूफ और लोगों से भरी हुई गलियों और रास्ते वाले शहर चुहर जमाली ले जाएगा यहां से मश्रिक की तरफ शाह अकीक और जलाली बाबा की मशूर दरगाएं हैं लेकिन हम शहर से जनूब की तरफ जाने वाले रास्ते से जनूब की तरफ चलेंगे आप कुछ किलो मीटर जुनूब की तरफ सफर करेंगे तो मश्रिक की तरफ कुछ पहाड़ियां अचानक से आपको नजर आने लगती है ऐसा मेहसूस होता है जैसे अभी अभी इस जमीन पर उगी है पहाड़ियों का ये सिंसला आपके साथ कुछ ज्यादा नहीं चलता कुछ किलो मीटर के बाद इनका हजम कम होकर छोटा होता जाता है और बिला आखर ये पहाड़ी सिंसला गुम हो जाता है चुहर जमाली शहर से तकरीबन 18 किलो मीटर के फासले पर समंदर की एक क्रेक खाड़ी है जिस पर कुछ चोटी बड़ी कष्टियां लेटी हुई थी बस पानी की एक लकीर थी जिससे अंदाजा लगाया जा सकता था के इस क्रेक का समंदर से अभी तक रिष्टा जुड़ा हुआ है वही रिष्टा जो 1769 में इस वक्त सिंद के बादशा गुलाम शा कलोडो ने शाबंदर की तामीर करके यहां से जुड़ा था 1737 में ठटा में कलोडो की हुकूमत काइम हुई ये वो जमाना था जब सिंद का सियासी मनजर नामा इंतहाई पेचीदा सुरते हाल में लिप्टा हुआ था एक तरफ बलोच थे दूसरी तरफ इस्ट इंडिया कंपनी थी फिर किक्राला के जाम थे 1747 में कलोडो हाकमों ने कलमतियों और जोख्यों को अपनी तरफ किया इस दोरान खारोचान से केटी बंदर और घारो के करीब जो छोटे छोटे बंदर थे इनके हिंदू ब्योपारियों ने कराची बंदर का रुख किया जो खड़क बंदर में रेत भरने की वज़ा से 1725 से आबाद होना शुरू हुआ और 1729 में कराची बंदर का 35 एकड में किला भी तामीर हो चुका था और मसकत से तोपे मंगवा कर कोट की दिवारों पर जमादी गई थी गुलाम शा कलोडो एक जहीन और हालात पर गहरी नजर रखने वाला हाकिम था इसने जब बंदर गाहों की ये सूरत इहाल देखी तो जेरी सिंध में ब्योपार को बड़ावा देने के लिए इसने 1769 में शाह बंदर तामीर करवाया और रंगा बंदर जो अपनी आखरी सांसे ले रहा था वहां से ब्योपारियों को शाह बंदर ले आया और साथ में अंग्रेज फैक्टरी भी यहां ले आया इस बंदर पर मिया गुलाम शाह के पंदरा जहास खड़े होते थे ब्योपार और आमदो रफ्त बढ़ने की वज़ा से ये एक काम्याब बंदर साबित हुआ यहां की कच्छी और भाटिया कोम के ब्योपारी मसकत और दूसरे मुमालिक से ब्योपार करते थे 1758 में इस्ट इंडिया कमपनी यहां पर अपनी कोठियां खोलना चाहती थी यहां अंग्रेजी लवज फैक्टरी के हवाले से कुछ अभाम है जिसको दूर करना जरूरी है फैक्टरी का नाम सुनकर जहन में जो मिशिनरी का तसवर पैदा होता है यहां ऐसा नहीं है फैक्टरी को गुदाम या ब्योपारी कोठी कहना मुनासिब होगा इन कोठियों के काइम करने का मकसद यह था के सिंध में पैदा होने वाली जर्ई अजनास के इलावा चीनी और कल्मी शोरवा और नीर को योरपी मंडियों तक पहुचाया जाए गुलाम शा ने इस सिंसले में तीन परवाने जारी किये जिनके नतीजे में ठटा और शाबंदर में ब्योपारी कोठियां खोलने और रहाइश की जगें बनाने के मजास थे 1771 में तालपुर और कलोडो खांदान की सियासी रसा कशी जोरों पर थी 1772 में मियां गुलाम शा कलोडो ने इस फानी जहां को अलविदा कहा तक्त पर इसका बेटा मियां सर्फराज खान बेटा मगर हालात बहतर ना हो सके 1775 में ठटा और शाबंदर की कारोबारी कोटियां बंद कर दी गई 1784 में कलोडो की हकूमत ने अपने नसीब के लिखे दिन पूरे किये तो तालपुरों के भाग जाग गए और यू मीर फते अली खान को तालपुरों को पहला हुक्मरा बनने का एजाज मिला वक्त को सर्शस्त में बदलना है जिसे हम बदल नहीं सकते वक्त बदल गया है शाबंदर का मनजर नामा बदल गया है बस नहीं तूटी तो तसलसल की डोरी नहीं तूटी अब बड़े जहाज न सही छोटी छोटी कष्टियां ही सही बड़े बादबान न सही छोटी छोटे रंगीन कपडों की जंडियां ही सही पर नाम ने तो वफा की चादर को अब तक ओड़े रखा है अभी तक इस लम्हे की लाज को मेला नहीं होने दिया गया जिस पल ये न नाम रखा गया था दो सो बर्सों से समंदर ने भी मूँ नहीं मोड़ा और आज तक इस बंदरगा से रिष्टा जोड़े हुए है ये बड़ी बात है कभी कभी बेजान चीजें और इत्फाकात हमें बहुत कुछ सिखा जाते हैं ये इलाका सम्मा सरदार खेरों की रियासत की क्राला थी तारीख के औराक बताते हैं के सिंद पर सम्मा सरदारों ने 1351 से 1519 तक हुकूमत की क्यूंके इनके रिष्टेदार गुजरात और कच्च की तरफ राजवारों की सूरत में मौजूद थे इसलिए उनको हर हवाले से मदद मिलती रहती थी अगर यहां जमीन तंग पड़ जाती तो यह वहां चले जाते हुकूमत के खात्मे के बाद धीरे धीरे सियासी हवाले से जनूबी सिंद में फक्त समंदर किनारे जिसे किक्राला कहा जाता है अपनी आजाद रियास्त काइम की यहां बड़े बड़े कोट किले थे मगर अब वक्त की दीमक ने कुछ नहीं छोड़ा इनके दो कबरुस्तान मशूर थे एक चिट्डियों के नाम से जाना जाता है जिसको समंदर ने निगल लिया इसलिए अब वहां शोरीदा पानी और वीरानी के सिवा कुछ नहीं है दूसरा अबन शाटकर के पास कुछ मकबरे रे गए हैं वो देखे जा सकत हैं जिस रफतार से हम अपने माजी को दोनों हाथों से बरबाद कर रहे हैं इसे लगता है कि एक ऐसा वक्त भी आएगा जब गाउं तो होंगे मगर इन सर्द रातों और तबती धुपेरों में माओं के पास अपने बच्चों को सुनाने के लिए कोई माजी की कहानी या किस नहीं होगा और ये कोई अच्छी सुरते हाल नहीं होगी अच्की वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें शियर करें और सबस्क्राइब करें अपनी राय का इजहार कमेंट्स वोक्स में जरूर करें